कि नमस्कार दोफ्तों मैं फूल चन्द याद हूँ EPS 95 पर जैसे आप सुनते रहते हैं वैसे प्रद्दिन की तरह आज भी मैं अपनी दो बात ही रखना चाहता हूं आज गरतन दिवस के सुबाउसर पर समस्त देश बाचियों को EPS पेंशनल को मैं हार्दिक बढ़ाई देता हूं बहुत सारी सुबकामनाएं हमारी उनके साथ हैं मित्रो जैसे आपको पता है कि मनुद स्वराजी जी दो तीन दिनों से आपको बराबर अपडेट बता रहे हैं कि या आने वाले समय में 31 जन्वरी का जो धलना प्रदर्शन होगा किस तरह से होगा वह बड़े उजस्वी अत्रे जस्वी कि सब्दों में आपको प्र Kleanne करें आपकी बहानवाव को सोई हुए बहानवाव को जगा रहें धन्य बात के पाकत रहें आज सामको मनुद स्वराजी यूटूब पर लाइब रहेंगे आप लोग भारी से भारी संख्यम उनको देखने कोशिज करेंगे और सेयर भी करेंग कमेंट भी करेंगे भूलना मत आज साम साथ बजे मितु अब मैं आता हूं आज गंतन दिवस के आउसर पर एपियस नाइटी फाइप आप यू माल लिजे कि जन्वरी की महीने में शुरुआत तेवहारों को दिन शुरुआत हो जाता है मकर संक्राति के फिर दूसरा तेवहार हो जाता है 26 जन्वरी के इसी वीच बहुत भब तेवहार हुआ 22 जन्वरी प्राण परतिष्टा भगवान स्री नाम करें अब तेवहारों का सिल्सिल्हा चलेगा अब बात आ गए एपियस 95 के जब कोई राजनेता प्रखर बक्ता या समासे भी या अंदोलनकारी निकल करके सामने आता है यह परिवाटतन होता है हमें लगता है कि आप लोग कहीं हतास हो गए हैं कहीं निरास हो गए अपनी अंतरात्मा को जगाईए ओजस्ट में आईए अपने मनबल को तन की चीड़ता जो आपकी हो रही है मन की दूरबलता हो रही है इससे हम भी पीड़त हो रहे हैं आप बताईए जहां 75 लाख EPS पेंसनर हैं जो अपनी पेंसन की बढ़ोती मांग करने के लिए हैं उसम अब मैं आपको उदारन लेकर चलता हूँ अगर सफल होना है अंदोलन से ही सफल हो पाएंगे अनतरा इसके लाओं कोई रास्ता है नहीं कई बार आईसे अंदोलन हुए कि लोग सफल हुए आप सोचिए अपने देश की आजादी अंदोलन से ही मिली है किसान अंदोलन एक नई सरकार बनी या परिवर्तन हुआ। इसके बाद बहुत सारे अईसे अंदोलन हुए जो अपने प्राणों की बाजी लगा से समर्भूम बना देते हैं मैदान बना देते हैं आय पक्नृ या कि सरकार रहेगी या हम रहेगि या हमारी मगे पूरी जाएगी तो आप उनके आईए उनका मनों बल तभी बढ़ेगी उनके अंदर सक्ति तभी आप आएगी आपके कार्ट को अच्छा रूप दे सकेंगे जब आपके पास संख्याबल जादा होगा आप लोगों ने ढ़िया, उसकी एक सीमा होई देरे देरे आट साल, यू मन लिजे कि दो सरकार के कारकार पूरे होगे लेकिन हुआ हुआ है कुछ नहीं आपने बड़ा अच्छा किया राश्री संपत्य कोई नुश्कान नहीं पहुचाया कोई तोर फोर नहीं किया रेलवाई नहीं रोका मलब बुजूर्ग का जो संसकार होता है आपने अपने जीवन में अथक परिश्रम करके घर परिवार चल इसाल आप यह समय से मिलना चाहिए अब आप यहां पर जमा होता है देश के सभी काम करनेnaj में वाले कामकरने वाले उनका समय काल करके 15 अगर आप कहीं काम कर लेते साम्सन मिल経न मिल जाता है इस तरह से आपने 35 साल, 40 साल, 58 साल तक आपने काम किये, सोचिए कितना धन संग रहे हो गया, 75 लाख जो है लोग पीड़ थे, इस देश में जो पेंसर के चाहने वाले लोग हैं, कि अगर 75 से 10 लोगों को जुड़ा किया जाकि वो 3 को समझा लें, वो 3 को समझा लें, वो 3 को सम हमारे रिष्टेदार हैं, सब हैं, सब आसरी तो बुजूर्ग उपर हो जाते हैं, घर का मुखिया जो बुजूर्ग होता है, वही देश के परधान मंत्री के जैसे हो जाता है, उस घर का वो परधान मंत्री हो जाता है, कैसे रक्षा बजट को चलाना है, कैसे परिवार को कैसे किसी कार को चलाना है, कैसे अनकार को चलाना है, इसमें कापी व्याइ्का खर्जा होता है, अप पैसे के अबहाशमें, आत्म-ग्राणी पैदा होना, массहर की मेधनिय करना तमाम तरह के होता है हम उम्र में छोटे हैं, किसी काम से काम के लायक नहीं लेकिन आज हमारी मजबूरी है हम उनसे भी अपना हाथ पसार देते हैं सरकार अगर सायोग कर देती है जब कि सुप्रीम कोड कादेश है आप जानते है कि साड़े साथ साजार रुपई मिलना चाहिए प्लश दिये मिलना चाहिए सरकार को अपने विचारों का क्रियात्म गुरूप क्यों नहीं दे पा रही कितना प्रियास किया गया वी सो बार अच्छे सालों में अपमान के चलिए जो आकडे निकल कर या रहे सारी दुर्बलता से हैं लगभग चार लाग जो है इस धरा को छोड़ चुके हैं, स्वर्गी हो गए हैं, आखिर निर्धनता भी तो आदमी को आर्थिक रूप से अगर प्रवल हैं, तो आप थोड़ा अच्री वायू जीते हैं, कभी आपके पास पैसे नहों, तो दवा आप कैसे खरी देंगे, घर परिवाल के संचालन कैसे कर हैं, आप बताएं, बच्चा जब इस धर्ती पर आता है, उसको टेननस के इंजक्शन भी लगवाना है, तमाम सारी चीजे हो गए, अंतिव समय संस्कार में भी आप डाई तीन अजार रूपए, अंतिव संस्कार में भी खर्चे आ जाते हैं, यही बात मैंने आप से कहा था है, अपने कमेंट भी अच्छा किया था है, एनी हुमन बाड़ी का इना लिब्या बीडाउट मनी, बिने पैसे कोई जीवित नहीं रह सकता है, सरकार के पास अगर संसाधन की कमी है, आर्टी की स्थित कमजोर नहीं, जो आज हमारे बिस गुरू बोले जाते हैं, बड़ा ब इस पिन्सन दिया जा रहा है, हुए को किना पिन्सन दिया जा रहा है, आप ने तो सेवा का अपने हं का पजिशा मंगा हरु तरह कर हही लेकिन आपके प्रत यह सरकार उदारता कब दिखाईगी, आपके प्रत नांटी फाइब के पैन्शनर हो north emailed, पंसर्के सरकार अखिर मेरे पैसे के लियुत पासे से और के मेरे नहीं ना लोन किसी तveltा से भीग्नไह भीक मनें भूराग रहे हमारे दमंग दिल्ली मिनी संसर फारवाइस पर बराबर देते रहते हैं तो हमें मान के चलते हैं कि हाम हुए मनोशुराजी जी हुए प्रिया बेटी आपके अंदोलन को जितना हमने प्रचार प्रसार का रूप दिया है साधे बाते सुन करके इस बार आपका इतना बड़ा विसाल जन समूह हो गया कि साध सरकार भी आचर्ज हो जाएगी अब ब्रिद्वी लांबंद होने लगे जैसे किसान हो गई थी अब यह बुजूर्ग लांबंद होने लगे जैसे अभी हाल में देखा था रहना हीट के मामले में ड्राइवरों ने एक दिन हरताल कर दिया भारत यह जाए तो अब दगमगाने जैसे इस्तित हो गई सरकार को अपना एक कानून वापस लेना पड़ा है जब संख्या बल आपके पास ज्यादा हो जाए आप यूं मान चलना है विरेंसर जी असोगराव जी के हमें अनना हजारे बनना है हमें राकेश्टिकेज बनना है हमें जो पंचातर लाख प्रिंसलों की बात बही असी करोन में पचातर लाग में कितना अंदर आप सोचे पांच किलो रासन दिया जा रहा है सरकार कहां से ले रही है तो आपको 25 बिचारे तो खर्म होगा जो नामंकित है तो हो सकता एक साक्षी लाख ही आए और यह भी पैसे जो एपी एफ एफो कारियाले में जमा है उन्हीं को पैस्यक मिलना है बड़ोत लिके आपको किसी की आरा सो पंद्रा सो आठारा सो दो हजार तीन हजार पिंसल मिल रही है तो उट के मुह में जीरा जैसे हो जाता है उट के मुह में जीरा है और इसलिए कि अपने पैसे दे दी जीवन कितने दिन सेस बचे हैं जो पेंशन कर रहे हैं कर कल्कुलेशन किया जाए उनको देखकर क्या है उन लगा जाए लगबग वह साट साल पैस साल के हो गए हैं एक एक आदमी का अनुमानिता अश्य साल साल हो तो लिए पता होती है पोड़े दिन आपको देना आ और एक खबर सुना उस सरकार कि जो पिएश राज स्थान में चला जा रहा तो ऑगी billion पैंशन के लिए भारत में लड़ा ही है इस समय १ी ऑपिएश राजयास थान में चलाय जा रहा था उसको निरस्ट करके नई सरकार सब्सक्राइब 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 अपने होसले के ना रख आपने वाले नहीं है तूड नहीं है जुकने वाले नहीं इस र्रकार को छोडागी डेखता और यह लड़ाई आपकी अगर हम आपकी साभाक्ता निभा करके आपको रोज इंफार्मनेशन दे रहें तो आपकी जिम्मेदारी होती है आप हमें लाइक करें कमेंट करें सेयर करें कोई जयनकारी हो तो कमेंट के मात जम के आप हमें बताएं और हमारा भी जब आप कमेंट करते हमारा भी मनंबल होता है इतना को आप भिस्वार से मान चलिए आठ साल की लड़ाई में जो प्रकरता जो ताकत हमने आपको दी है प्रिया बेटी ने दी है मनस्वराजी ने दी है कई कई चैनलों में हम इसलिए रो जाते हैं कि आपका सुभासिर बाद मिलता है हम भी एक संसक करता रहूंगा इंफार्मेशन देता रहूंगा सूचना देता रहूंगा हम बड़े ब्रिंद जनों के साथ खड़े हैं आपकी लड़ाई के साथ इसी एक साथ मैं अलविदा चाहता हूं दोफ्तों